नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। कांग्रेस सरकार राजस्थान में बनते ही अपने वादे पर काम आज शुरू कर दिया है। हाँ दोस्तों, आज बहुत बड़ी खबर अभी अभी की निकल कर आ रही है। तो आप देख सकते हैं कि कांग्रेस ने राजस्थान में भी निभाया वादा, अशोक गहलोत ने माफ़ किया किसानों का कर्ज। हाँ दोस्तों, किसानों का कर्ज अशोक गहलोत ने माफ़ कर दिया है। अभी अभी की ताज़ा खबर आ रही है, आठ बजकर पंद्रह मिनट की खबर है। तो आप देख सकते हैं किसानों की कर्ज माफ़ी के नाम पर मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान की सत्ता में आई कांग्रेस की नवनिर्वाचित सरकारों ने अपने घोषणा पत्र में किए वादों को अमली जामा पहनाना शुरू कर दिया है। कमलनाथ, भूपेश बघेल ने के बाद अब अशोक गहलोत सरकार ने भी किसानों के ऋण माफ का ऐलान कर दिया है। राजस्थान सरकार ने किसानों द्वारा 30 नवंबर 2018 तक लिए गए 2 लाख रुपए तक का कर्ज माफ करने का आदेश जारी कर दिया है। अभी अभी ये आदेश जारी किया है दोस्तों। दरअसल विधानसभा चुनाव के दौरान कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में वादा किया था कि अगर पार्टी सत्ता में आई तो किसानों के दो दो लाख रुपए माफ कर दिए जाएंगे। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनाथ ने शपथ ग्रहण के चंद घंटों बाद ही किसानों के कर्ज माफी संबंधी फाइलों पर दस्तखत कर दिए थे, जिसके बाद छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने शपथ ग्रहण के फौरन बाद कर्ज माफी की घोषणा कर दी थी। आज की अगर बात करें तो मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कर्ज माफी की जानकारी देते हुए बताया कि कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने वादा किया था जिसे 10 दिन के भीतर पूरा करना था। इस आदेश के तहत ऑपरेटिव बैंक के किसानों का पूरा कर्ज माफ होगा। तो आप देख सकते हैं ऑपरेटिव बैंक है उसका कर्ज माफ होगा, जबकि जो किसान कमर्शियल बैंकों के ऋण नहीं चुका पाए हैं और बैंक के डिफॉल्टर में उनका 2 लाख तक का कर्ज माफ होगा। उन्होंने बताया कि वसुंधरा सरकार ने 2000 करोड़ तक का कर्ज माफ किया था और 8000 का करोड़ कर्ज छोड़ दिया था। इस ऋण माफी से सरकार पर अठारह हजार करोड़ का भार पड़ेगा और 30 नवंबर 2018 तक के ऋण माफ किए जाएंगे।